उसके बाद इंसीजन्स हैं। इंसीजन बेसिकली तीन तरह के हैं। एक सिंपल इंसीजन है, वाई शेप शेप्ड फिर इंसीजन है और मॉडिफाइड वाई शेप्ड इंसीजन है। स्ट्रेट इंसीजन जो होता है वो ऊपर स्किन से शुरू होकर प्यूबिक सिम्फाइसिस तक जाता है, वो अम्बिलिकस को स्पेयर कर देता है। जो वाई शेप्ड होता है वो यहाँ बेस ऑफ the year से स्टार्ट होकर आता है दरमियान में सुप्रास्टर्नल नोच पर और फिर जाता है नीचे तक प्यूबिक सिम्फाइसिस तक अम्बिलिकस को इसने भी स्पेयर कर दिया। इसमें नेक के स्ट्रक्चर्स एक्सपोज हो जाते हैं। यहाँ पर आए तो acromial end of the clavicle से स्टार्ट होता है। फिर अब ये जो कर्व बनानी है ये अबव the nipples और बिलो the nipples बनाई जा सकती है। दो चॉइसेस आ गई। इसके अलावा ये जो जंक्शन बनाना होता है ये आप यहाँ पर ज़िफॉइड प्रोसेस के ऊपर या नीचे भी बना सकते हैं। बेसिकली डिपेंड्स अपॉन के फीमेल है कि मेल। प्यूबिक सिम्फाइसिस तक ही फिर इसको लेके जाना होता है जब आपस में मीट कर जाती हैं। आपने ये ध्यान रखना है कि इंसीजन को एक्सिला तक नहीं देना क्योंकि फिर जब रिकन्स्ट्रक्शन करेंगे तो उसमें लीकेज के चांसेस होते हैं। आपने कोस्टल कार्टिलेजेस को जब काटना होता है तो कोस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन के मीडियली काटना होता है, इससे चेस्ट कैविटी खुल जाएगी। उसके बाद क्या है कि इस सारे प्रोसेस के दौरान प्लूरल कैविटी और लंग्स वगैरह को आपने नहीं कुछ करना, मतलब उनको डैमेज नहीं करना। अगर तो रिब अब काटनी है, रिब अगर तो कैल्सिफाइड है तो शेयर्स का इस्तेमाल कर लेना चाहिए। कैप्सुलर लिगामेंट जब कट जाता है तो ये जो स्टर्नोक्लेविकल जॉइंट है ये खुल जाता है। पहले रिब को काटते हैं और डायफ्राम को लास्ट रिब से फ्री करके डायसेक्ट कर रहे होते हैं। एक ट्रायंगुलर सा फ्लैप होता है, फिर उसको इस तरह से उठा लिया जाता है और इससे सुपीरियर मीडियास्टिनम और प्लूरल कैविटी खुल जाती है। स्ट्रक्चर ऑफ नेक अगर करने हो तो हम स्किन को ऊपर की तरफ एलिवेट करते हैं और सबकुटेनियस टिश्यू को मैंडिबल की आर्च तक एक्सपोज कर लेते हैं। लेयर वाइज डाइसेक्शन करते हैं muscle, thyroid gland, larynx, trachea वगैरह की, और ये सब कुछ करते हैं prior to the removal of tongue. इसमें आपने दौरान सारे प्रोसेस में देख लेना, अगर कोई लेजन या फ्रैक्चर वगैरह मौजूद है तो उसको उस तरह नोट कर लेना है। लंग की तरफ आएँ तो लंग के अंदर हीमोथोरेक्स कह रही हूँ, नीमोथोरेक्स बेसिकली देखना होता है सबसे पहले। तो इसमें किस तरह से करते हैं कि आपने एक पॉकेट ऑफ कैविटी सी बना लेनी होती है। बेसिकली सिलेंडर के अंदर पानी होता है और ये होता है, क्या कहते हैं, नाइफ कह लें इसको। तो यहाँ पर जब पॉकेट ऑफ कैविटी बनाते हैं हम इसे साइज इंसीजन देंगे तो अगर एयर अंदर होगी तो इसके अंदर बबलिंग प्रोड्यूस करेगी। सिंपल सा ये फिनोमेना है इसका, ठीक है। इसमें आपने टिश्यू का करेक्टर देख लेना है, साइज़, कंसिस्टेंसी, लिम्फ नोड्स की इधर भी देख लेनी है, आगे जब एब्डोमेन ओपन करते हैं उसमें भी देखनी होती है। आपने इंटरनल मैमरी आर्टरी और वेन के गिर्द हीमोस्टैट रखना होता है ताकि ब्लड जो है प्लूरल कैविटी के अंदर लीक ना कर जाए, क्योंकि उसको अभी हमने इंस्पेक्ट करना है। पेरिटोनियम को केयरफुली इंसाइज करना होता है, लेफ्ट हैंड से उसको स्ट्रक्चर्स को हम करते जाते हैं, साइड पे करते जाते हैं, क्या एक्सप्लोर करते जाते हैं बेसिकली। और दूसरे हाथ से आपके पास वो होता है, वहाँ से उसमें नाइफ होता है, उससे कट लगा रहे होते हैं। अब इसमें abdominal wall to the costal border, attachment of abdominal wall to the costal border, इसको काट के देखा जाता है कि इधर it sufficient या नहीं। अगर नहीं सफिशेंट तो रेक्टस मसल को भी काटते हैं near their pubic attachment. Primary incision skin, fat और मसल में दिया जाता है और स्किन को पंक्चर नहीं किया जाता। प्लूरल कैविटी के अंदर भी फ्लूइड देखना है, एडहेजन्स देखनी है। अगर एडहेजन मौजूद है तो उसको उस तरह से ब्रेक नहीं किया जाता क्योंकि इर्द गिर्द के ऑर्गन उससे डैमेज हो जाते हैं, मतलब जो टिश्यू है वो डैमेज हो जाता है। पेरिकार्डियल कैविटी के अंदर फ्लूइड देखना होता है और एडहेजन्स देखनी होती है। अगर तो हीमोपेरिकार्डियम मौजूद है due to rupture of left ventricle या इंट्रा पेरिकार्डियल पार्ट ऑफ एओर्टा की वजह से, तो ब्लड वहाँ पर कलेक्टेड मौजूद होता है, उसको मेजर कर लेना चाहिए।
पाँच सौ एम एल तक भी आपको मिल सकते हैं। हेमरेज का ओरिजिन आपने बेसिकली देखना होता है इस सिलसिले में तो उसको आपने देख लेना है वहाँ से, ठीक है। हार्ट को आप अदरवाइज़ भी रिमूव कर सकते हैं और यानी अनओपनड और राइट साइड उसकी ओपन करके फिर भी रिमूव कर सकते हैं। एग्जामिनेशन जब इसके अंदर आपने करनी है ईयर की तो वो भी इधर इसी तरह से करते हैं। राइट एट्रियम से कट लगाते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व तक ले जाते हैं, अंदर एट्रियम, वेंट्रिकल, पल्मोनरी आर्टरी सबको देख लेते हैं। थ्रोम्बस के लिए स्पेशली देख रहे होते हैं पल्मोनरी एम्बोलिज्म के केस में। पल्मोनरी एम्बोलिज्म को आप पल्मोनरी आर्टरी को खोल के डिटेक्ट कर लेते हैं। आपने एम्बोलस और पोस्टमार्टम क्लॉटिंग के दरमियान डिफ्रेंशिएट करना होता है। एम्बोलस ट्रांसवर्स रिज फर्म होता है, ट्रांसवर्स रिजेज होती हैं और कॉयल अपॉन इटसेल्फ पाया जाता है और उसका जो साइज़ होता है फेमरल वेन जितना होता है। पोस्टमार्टम क्लॉट को जब के देखें तो वो स्टेगनेंट ब्लड की वजह से बना होता है, सॉफ्ट स्मूथ शाइनी होता है, पर्पल या येलो कलर का होता है। अगर येलो कलर का है तो उसे चिकन फैट क्लॉट कहते हैं। कंफर्मेशन ऑफ ओरिजिन की बात करें तो बेसिकली अगर कोई एम्बोलिज्म हुई है बॉडी में तो हम ये देख लेते हैं कि इधर डीवीटी से तो नहीं गई हुई, तो उसके लिए काफ मसल को इस तरह से काट के देखते हैं कि अंदर से जो निकलेगा इधर सॉसेजेस की तरह बाहर आ रहा है सॉलिड स्ट्रक्चर थ्रोम्बाई, तो इसका मतलब है कि वो थ्रोम्बस था। अगर पोस्टमार्टम क्लॉट हो तो वो इस तरह से बाहर नहीं आता, वो फ्लैप भी होता है, वो बेंड कर जाता है under the influence of gravity. Thymus की तरफ आए तो थाइमस को होता है वेव कर लेना है, मेजर कर लेना है, माइक्रोस्कोपिक स्टडी के लिए भी भेजा जा सकता है, ठीक है। इधर एक इनोमिनेट वेन क्रॉस कर रही होती है, उसे डबली लाइगेट और डिवाइड कर देना होता है ताकि आपके पास जब आर्च ऑफ एओर्टा जो है ना उसको प्रिजर्व करने के लिए। लिम्फ नोड अगेन इधर भी देख लेने हैं। पेरिटोनियल कैविटी में आए तो एब्डोमिनल ऑर्गन्स, उनका फ्लूइड अमाउंट, साइज़, करेक्टर, ये सब कुछ, एडहेजन सब कुछ देख लेना है, ठीक है। और आपने जो इनके साइज़ और रिलेटिव पोजीशंस जो होती हैं हर विसरा की वो रिकॉर्ड करनी होती हैं एज़ पर फिक्स्ड लैंडमार्क्स, ठीक है। उसके अलावा फिर यहाँ पर है कि अगर किसी भी कैविटी के अंदर एक्स्ट्रा फ्लूइड मौजूद है तो फिफ्टी सी सी फ्लूइड आपने उठा लेना है उधर से और उसको सेव कर लेना है। स्पेसिफिक ग्रेविटी हम देख सकते हैं, उसके अंदर देख सकते हैं कि किस सेल्स वगैरह उसके अंदर मौजूद हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन हो सकती है, सेडिमेंटेशन हो सकती है, कल्चर और स्मीयर वगैरह भी की जा सकती है। दो तरीके होते हैं निकालने के विसरास बॉडी कैविटी से, एक ऑर्गन बाय ऑर्गन होता है, दूसरा एविसरेशन मेथड होता है। ऑर्गन बाय ऑर्गन हम मेडिको लीगल प्रैक्टिस के अंदर फॉलो कर रहे होते हैं। किसी भी ऑर्गन को उसके कनेक्टिंग स्ट्रक्चर से सेपरेट नहीं किया जाता अनटिल आपने उसको एग्जामिन नहीं कर लिया। प्राइमरी इंसीजन जो हर ऑर्गन का होता है वो इस तरह से देना होता है कि आप लार्जेस्ट पॉसिबल सरफेस प्लेन जो है वो उसको खोल रहे हैं। जो स्ट्रक्चर्स हाइलम से एंटर हो रहे होते हैं उनको ओपन करना होता है, डक्टल सिस्टम, वैस्कुलर सिस्टम को विजिबल करना होता है और ओरिएंटेशन और रिलेशन जितनी का आप प्रिजर्व कर सके उतनी प्रिजर्व करनी होती है। फर्दर जो पहले इंसीजन दे देते हैं, बाकी उसके बाद के जो इंसीजन्स होते हैं उसी से पैरेलल देते हैं। सबका जो वेट है वो मेजर कर लेना होता है और ऑर्गन से जब ब्लड लीक कर जाता है तो ऑर्गन का वेट ट्वेंटी परसेंट कम हो जाता है। आपने मतलब उसका वेट, ग्रेटेस्ट लेंथ और ग्रेटेस्ट ब्रेड्थ ये सब कुछ रिकॉर्ड करना होता है। और कुछ ऑर्गन्स होते हैं जिनके अंदर कुछ स्पेशल मेजरमेंट्स भी होती हैं, जैसे हार्ट के अंदर valvular rings, circumference of valvular rings आ जाता है और thickness of walls of heart आ जाता है या फिर थिकनेस ऑफ कॉर्टेक्स है या entire substance of the kidney है, तो ये कुछ स्पेसिफिक मेजरमेंट्स है जो कि करनी होती हैं रिकॉर्ड। बाकी साइज़ वेट जो होता है जब देखते हैं किसी ऑर्गन का निकाल के तो आपने उसको कंपेयर करना होता है with similar age body stature वगैरह के हिसाब से, ठीक है। नॉर्मल आपको जो अवेलेबल यहाँ पर उन्होंने दी हुई हैं ये बीस से तीस साल की उम्र के इंसान की दी हुई हैं। थायराइड का जो साइज़ होता है वो वेरी करता है जोग्राफिकली, लेकिन नॉर्मल थायराइड जो होता है वो फोर्टी ग्राम से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। एग्जामिन करते हुए size, shape, consistency, general description, capsule किस तरह का है, ये सब कुछ देखना होता है। अगर कोई चीज़ अपनी नॉर्मल जगह पर मौजूद नहीं है उसको देख लेना है, कोई पैथोलॉजिकल लेजन मौजूद है, कोई ट्रॉमेटिक डैमेज है उसको देख लेना है। पेल्विक ऑर्गन को क्या करें जब देखना होता है, निकालना होता है, तो उसके लिए एक्सीजन जो इंसीजन होता है उसको आप एक्सटेंड करते हैं कॉडली, प्यूबिक सिम्फिसिस के ऊपर से होता हुआ वो जाता है और वो इस तरह से एक रिम सा बना लेते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि सिम्फिसिस को भी फिर आगे जाके डिवाइड कर लेते हैं। फिर इसके बाद क्या करते हैं कि पहले इन सीटू आप देख लेते हैं पेल्विक ऑर्गन्स को और उसके बाद फिर उसको निकाल के देख लेते हैं अटैचमेंट से कट वगैरह करके। क्रेनियल कैविटी पर आएँ तो सबसे पहले तो होल स्कैल्प को देख लेना है। उसके बाद क्या करना है कि हेड और वो जो स्पोर्ट्स वगैरह इस्तेमाल करनी होती हैं हार्ड रबर वुड या स्टेनलेस स्टील की होती हैं जब आपने इसको क्रेनियल कैविटी को खोलना है। तो स्कल जो होता है एक्सपोज करते हैं by intra by intermastoid intermastoid incision of scalp जो कि वर्टेक्स तक जा रहा होता है। ब्लेड को आउटवर्ड रखना होता है, हेयर को कट नहीं करना होता। अगर बाल्ड पर्सन है तो आपने at the posterior extremity of the parietal bosses तक लेके जाना होता है कट को। स्कैल्प को दोनों तरह रिफ्लेक्ट किया जाता है, फॉरवर्ड इंटीरियरली भी और बैकवर्ड पोस्टीरियरली भी। इस लेवल पर आपने टेम्पोरल मसल और फेशिया को नहीं काटना, बाकी सब कुछ काट दिया। अगले स्टेप पर चलें तो वहाँ पर स्कल कैप को सॉ कट के साथ काटते हैं anterior half of the cranial bones में, और further it should run from behind the external auditory canal to frontal bone, parallel होना चाहिए सुप्रा ऑर्बिटल रिज के, ब्ला ब्ला ब्ला। अब यहाँ पर आप स्कैल्पल से कट करते हैं टेम्पोरल मसल और फेशिया को ब्लंट इंस्ट्रूमेंट के जरिए और सेपरेट करते हैं टिश्यू को from the squamous portion of the temporal bone. जो एंगल होता है from the anterior and posterior incisions hundred से वन ट्वेंटी डिग्री होता है और पोस्टीरियर इंसीजन्स का वन ट्वेंटी से वन फिफ्टी डिग्रीज तक होता है विद फाइन। अच्छा फिर आगे चलते हैं। जो इनर टेबल होता है फाइन टूथ सॉ के साथ काटते हैं और जो remaining part of inner table होता है उसको हैमर से भी ब्रेक कर सकते हैं और चिसल से भी खोल सकते हैं। सारे प्रोसेस से जो फ्रैक्चर लाइंस प्रोड्यूस होती हैं they are easy to reconstruct.